नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित आप सबका स्वागत करता हूँ birds care info YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने parrot को हैंड टेम कैसे कर सकते हैं, मतलब मेरी तरह आप भी अपने parrot को हाथ पर कैसे ले सकते हैं। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट और नॉलेजेबल होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो Friends, मेरे कुछ नए व्यूवर्स हैं जो कि मेरे वीडियोस को देख के मुझे मैसेज करते हैं कि सुमित भाई, आपने अपने parrot को हैंड टेम कैसे किया और आपका parrot खुले में रहता है तो क्या वो उड़ता नहीं है। तो चलिए मैं आपको इसका आंसर देता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि मेरा parrot उड़ता क्यों नहीं है। अभी आप में से कुछ लोग बोलोगे कि तुमने इसके विंग्स को ट्रिम्ड कर रखा होगा, तो आप इस वीडियो क्लिप में देख लीजिए, इसमें आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि इसके विंग्स ट्रिम्ड नहीं है। मेरे parrot के ना उड़ने का वन एंड ओनली रीज़न है कि ये मेरे पास बचपन से है, जब ये इतना सा था तब से ही ये मेरे पास है, इसलिए इसे मैं कहीं भी रखूँ उड़ेगा नहीं। अगर आपने भी अपने parrot को बचपन से पाला है तो वो भी नहीं उड़ता है, बट ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं उड़ेगा, कई लोगों के parrot उड़ चुके हैं। दूसरी चीज़ कि मैंने अपने parrot को हैंड टेम कैसे किया, तो देखिए मुझे अपने parrot को टेम करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी है, क्योंकि ये मेरे पास बचपन से है तो ये खुद पर खुद टेम हो गया। बट आप अपने parrot को हैंड टेम कैसे करेंगे, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। सो Friends, किसी भी parrot को टेम करने के लिए उसका हेल्दी एंड एक्टिव रहना कंपलसरी है। Parrot हेल्दी एंड एक्टिव रहे इसके लिए parrot को Proper Diet दीजिए। इस टॉपिक पर भी वीडियो मिल जाएगा मेरे चैनल पर, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, आप जाकर इस वीडियो को भी देख लेना। सो Friends, parrot को किसी भी तरह का ट्रेनिंग देने के लिए उसका टेम रहना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चाहते आपका तोता बात करे, टॉकिंग करे, तो भी तोते का टेम होना बहुत ज़रूरी है। Parrot हैंड टेम रहेगा तभी जाकर वो टॉकिंग करना स्टार्ट कर सकता है और आप उसे टॉकिंग की ट्रेनिंग दे सकते हैं। Parrot को टेम करने के लिए मैं आपको कुछ simple and hundred percent working trick बता रहा हूँ, जिसके मदद से आप अपने parrot को ईजिली टेम कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो ये आती है कि क्या आपका parrot टेम हो सकता है या फिर नहीं। अगर parrot का एज थ्री मंथ से वन ईयर तक है तो ये parrot टेम हो सकता है। वहीं parrot का एज अगर एक साल से ज़्यादा हो रहा है फिर उसको टेम करना मुश्किल है। अभी मैं आपको parrot को टेम करने का तरीका बताने जा रहा हूँ।
यहाँ पर आपको क्या करना है, parrot के मन से खुद का डर निकालना है। आप देखेंगे आप जब भी parrot के पास जाते हैं तो parrot आपसे डर कर दूर भाग जाता है या फिर काटने को दौड़ता है, तो कहीं ना कहीं आपका parrot आपसे डर रहा है। तो parrot के मन से आपका डर भगाने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले तो parrot के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करिए। रोज़ाना parrot के साथ बैठिए, उससे बातें करिए और सबसे मेन parrot को अपने हाथों से खिलाने की कोशिश करिए। Parrot को टेम करने से पहले कंटिन्यू इस चीज़ को एक महीने तक फॉलो करना है। इससे parrot धीरे-धीरे आपको पहचानने लगेगा, धीरे-धीरे उसके मन से आपका डर निकलता जाएगा। Parrot को ट्रेनिंग देने का बेस्ट टाइम है मॉर्निंग के पाँच से आठ बजे के बीच, क्योंकि इस टाइम पर parrot रात भर का भूखा रहता है। तो अभी parrot को कुछ भी खाने के लिए नहीं देना है। आपको करना यह है कि उसका फेवरेट फूड अपने पास रखना है। जो भी फेवरेट है उसका, लाइक सनफ्लावर सीड, कॉर्न, जो भी फेवरेट है उसे अपने पास रखिए और केज के अंदर ही parrot को अपने हाथों से खिलाना है। केज के अंदर parrot ईजिली आपके हाथों से खा लेगा। कुछ दिन तक इसी चीज़ को फॉलो करना है। अब इसी चीज़ को parrot को केज से बाहर निकाल कर करना है। सबसे पहले तो रूम को चारों तरफ से बंद कर ले, जहाँ जहाँ से parrot भाग सकता है। और सबसे मेन फ़ैन को ज़रूर से ऑफ कर ले, अदरवाइज parrot फ़ैन से इंजर्ड भी हो सकता है। अभी आपको क्या करना है, आपको parrot को केज से बाहर निकालकर उसके फेवरेट फूड को उसके पास ले जाना है। हो सकता है कि parrot ना खाए, आपसे दूर भाग जाए। इसके लिए आपको parrot के विंग्स को ट्रिम करना होगा, जिससे parrot इधर उधर भाग ना सके। हाँ, parrot का पंख काटना आपको गलत ज़रूर लग रहा होगा, बट ऐसा नहीं है कि कटे हुए पंख कभी वापस नहीं आता। एक साल के अंदर अंदर parrot के कटे हुए पंख वापस से ग्रो हो जाता है और तब तक आपका parrot फुल ट्रेंड भी हो जाएगा। सो, अगर आपको जानना है कि parrot के पंख कैसे काटते हैं, पंख काटने का सही तरीका क्या है, तो इसके लिए आप मुझे कमेंट करके बताओ, मैं जल्दी इस पर भी वीडियो बना दूंगा। तब तक आपको बाकी के टू steps को फॉलो करना है। और parrot को किसी भी तरह का ट्रेनिंग देने के लिए parrot के बाइटिंग बिहेवियर को स्टॉप करना बहुत ज़रूरी है। तो इस टॉपिक पर वीडियो नेक्स्ट संडे यानी ट्वेंटी अगस्त को मेरे चैनल पर मिल जाएगा। तो अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिए, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और दोस्तों, parrot को टेम करने जा रहे हैं तो आपको पेशेंस रखना है। ऐसा नहीं है कि दो तीन दिन में आप अपने parrot को टेम कर लोगे। कंटिन्यू तीन से चार महीने की ट्रेनिंग के बाद कहीं जाकर आपका parrot टेम होगा। सो आपको पेशेंस रखना है और रेगुलर Proper training देना है। सो Friends, आज मैंने आपको बताया parrot को हैंड टेम कैसे कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो आज की वीडियो को हम यहीं पे बाइंड अप करते हैं।